नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से utkarsh nursing क्लासेज के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के ऊपर, जहां पे हम लेके आए एक और धमाकेदार सेशन। जी हां दोस्तों, वैसे आज मॉर्निंग से आप डिफरेंट टाइप के सेशन को यहाँ पे एंजॉय कर रहे हो, जो है फॉर sno aiims Jodhpur और UPUMS nursing officer का जो एग्जाम है, आपका एग्जाम जो है वो आप सभी को पता है कि कौन सी तारीख को होना है प्यारे दोस्तों, 2 तारीख को। और 2 तारीख को होने वाले इस एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू में कुछ महत्वपूर्ण सेशन, सब्जेक्ट वाइज सेशन आपका अपना online platform Utkarsh nursing classes यहाँ पे लेकर आया है। और ये जो सब्जेक्ट वाइज सेशन यहाँ पे आ रहे हैं back to back one by one, इसमें एक एक करके हम डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस को यहाँ पे पढ़ेंगे, समझेंगे, सीखेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं एक शानदार सेशन की। और paediatric nursing का ये सेशन हमारा रहने वाला है। इससे पहले आपने साइकेट्री को पढ़ा, आपने जो है MSN को पढ़ा जिसमें रेस्पिरेटरी और GIT को आपने पढ़ा। इससे पहले जो है आपने जो है वहाँ पे जो है फंडामेंटल को पढ़ा, रिसर्च एजुकेशन एडमिनिस्ट्रेशन को पढ़ा, OBG को पढ़ा। मतलब एक एक करके आपने बैक टू बैक क्लासेस पढ़ी। फंडामेंटल की क्लास आपके शाम को होगी, सॉरी इस क्लास के बाद में। तो एक एक करके इन सभी क्लासेस को आपको पढ़ा। और अब नंबर है paediatric, बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट। लास्ट सेशन जो है उसमें हमने एक क्वेश्चन आपसे पूछा था, उसी से हम शुरुआत करेंगे। हाइपोथर्मिया एक बेसिक कंसेप्ट होता है, हीट के लॉस का एक बेसिक कंसेप्ट होता है, जो छोटे बच्चे होते हैं, paediatric एज जो होती है उसमें, तो उस कंसेप्ट को लेके हम यहाँ पे इस सेशन के अंदर डील करने वाले हैं। सबसे पहले क्वेश्चन के साथ में कि name this device used for preventing hypothermia neonate. Neonate में हाइपोथर्मिया को प्रिवेंट करने के लिए ये डिवाइस काम में लिया जाता है, जो फोटो में आपको दिया हुआ है। आपको इस डिवाइस का नाम यहाँ पे बताना था। रेडिएंट वार्मर हमने इसको पूछा, इंक्यूबेटर हमने पूछा, फोटोथेरेपी यूनिट पूछा और रूम हीटर पूछा। आप सभी को पता है कि रूम हीटर ऐसा नहीं होता है, ये तो वैसे भी गलत है। रूम हीटर जो है that is slight different और रूम को वार्म रखने के लिए काम में लेते हैं। ये जो है हाइपोथर्मिया को प्रिवेंट करने का जो यूनिट है छोटे बच्चों में, इसको रेडिएंट वार्मर कहते हैं। हमने इसको क्या बोला, रेडिएंट वार्मर। एक तो ये सवाल बनता है कि ये मशीन कौन सी है, तो रेडिएंट वार्मर है। दूसरा सवाल ये बनता है कि ये किस मेथड पे काम करती है, तो जवाब है रेडिएशन मेथड पे काम करती है। कौन से मेथड पे? रेडिएशन मेथड पे। ये दूसरा सवाल एग्जाम का बनता है, रेडिएशन मेथड पे काम करती है। और ये हीट लॉस का सबसे प्रमुख मेथड है, मतलब 60% हीट लॉस इसी मेथड से होती है। इसलिए हम पहले काम इसी पे करते हैं कि भाई रेडिएशन मेथड जो है उससे हीट लॉस को प्रिवेंट कर दो, क्योंकि मशीन रेडिएशन मेथड पे काम करती है और 60% हीट का लॉस जो है इसी मेथड से होता है। एक यहाँ पे लिखा हुआ इंक्यूबेटर। इंक्यूबेटर जो होता है ये कन्वेक्शन मेथड पे काम करता है, कन्वेक्शन मेथड। और कन्वेक्शन मेथड जो है इससे हीट का लॉस जो है, इंक्यूबेटर से हीट का लॉस होता है। तो ये एयर लॉस है, मतलब हवा का वाला लॉस है, ये एयर लॉस है ना, एयर मेथड होता है ये। और हीट का लॉस का ये मेथड जो है कन्वेक्शन कहलाता है। इंक्यूबेटर ये जो है इंस्ट्रूमेंट होता है। एक और इंपॉर्टेंट है phototherapy unit. We all know phototherapy जो होता है, फोटोथेरेपी यहां से एग्जाम में सवाल बनेगा प्यारे दोस्तों। ये एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है paediatric का। नियोनेटल जो जॉन्डिस होती है उसमें ये जो है इलाज का एक तरीका है। नियोनेटल जॉन्डिस में आपने देखा होगा आइदर फिजियोलॉजिकल और पैथोलॉजिकल दोनों ही जॉन्डिस हो, उसके अंदर अनकॉन्जुगेटेड बिलिरुबिन बढ़ जाता है बॉडी में। अनकॉन्जुगेटेड वो बिलिरुबिन होता है जो नॉन सॉल्युबल होता है और जो इनडायरेक्ट होता है। हम इसको इनडायरेक्ट या नॉन सॉल्युबल कहते हैं। इसको हम क्या बोलते हैं? इनडायरेक्ट बिलिरुबिन बोलते हैं, इनडायरेक्ट, या इसी को हम नॉन सॉल्युबल बोलते हैं। नॉन सॉल्युबल मतलब जो वाटर सॉल्युबल नहीं है। इस अनकॉन्जुगेटेड को कॉन्जुगेटेड में कन्वर्ट करने का काम, इसको कॉन्जुगेटेड करने का काम जो है वो कौन करता है? Light, photo light. तो फोटोथेरेपी जो है अनकॉन्जुगेटेड को कॉन्जुगेटेड में कन्वर्ट करता है, इसको फोटो लाइट कहते हैं, फोटो लाइट और फोटोथेरेपी। तो अगर आपको कोई पूछे what is the use of phototherapy, it convert unconjugated bilirubin into the conjugated bilirubin. जो अनकॉन्जुगेटेड बिलिरुबिन है उसको फोटोलाइट किस में कन्वर्ट करती है? कॉन्जुगेटेड बिलिरुबिन में। और कॉन्जुगेटेड बिलिरुबिन बॉडी से क्या हो जाता है? Excrete out. एक सिंपल सा कंसेप्ट है। तो अगर मेरे को अनकॉन्जुगेटेड को कॉन्जुगेटेड में कन्वर्ट करना है तो मैं किसका यूज कर लूँ? फोटो लाइट का यूज कर लूँ, फोटोथेरेपी का यूज कर लूँ, ठीक। Now photo light जो होती है ये इसमें 4 ब्लू लाइट होती है जो ये काम करती है। हाँ, इसमें 2 व्हाइट लाइट भी होती है जो असेसमेंट का हिस्सा होती है, 2 व्हाइट लाइट भी होती है। ये जो 4 ब्लू लाइट होती है, इस 4 ब्लू लाइट का काम जो होता है वो क्या रहता है? ये अनकॉन्जुगेटेड वो कॉन्जुगेटेड करती है। ये ब्लू लाइट एलईडी या सीएफएल हो सकती है, सीएफएल या एलईडी हो सकती है। ज़्यादातर हम सीएफएल काम में लेते हैं क्योंकि ये सस्ती होती है, एलईडी थोड़ी महंगी लाइट होती है और ये ठीक ठाक काम अच्छा कर लेती है सीएफएल भी, तो इसलिए सीएफएल ज़्यादा यूज़ किया जाता है। ये जो लाइट होती है इसका एम्पलीट्यूड जो होता है वो 420 टू 460 है मिली वोल्ट जो है, ये एम्पलीट्यूड के साथ में इस लाइट को यूज़ किया जाता है। 500 तक हम यूज़ करते हैं तो अच्छा होता है, उसके ऊपर बच्चे को नुकसान होता है लाइट से, इसलिए यहाँ तक हम यूज़ करते हैं। लाइट जो होती है उसको लगाते हैं बच्चे की बॉडी से 45 सेंटीमीटर की डिस्टेंस पे, मतलब बच्चे की बॉडी और लाइट का डिस्टेंस कितना होना चाहिए? 45। लाइट जो होती है और वो बच्चा जो होता है उसको जब लाइट के नीचे रखेंगे तो बच्चे को अनकवर करना पड़ेगा। बच्चे को क्या करना पड़ेगा? अनकवर। सिर्फ उसका आई जो है वो कवर होना चाहिए और एक मेल के अंदर जेनिटेलिया जो है वो कवर होना चाहिए, बाकी पूरा बच्चा जो है वो अनकवर रहना चाहिए जब आप लाइट यूज करते हैं।
एक और महत्वपूर्ण सवाल यहाँ से बनता है कि जब आप लाइट लगाते हैं तो उसकी वजह से फोटोथेरेपी के दौरान बच्चे को होने वाला मोस्ट कॉमन कॉम्प्लिकेशन क्या है? ये बहुत इंपॉर्टेंट है। फोटोथेरेपी का मोस्ट कॉमन कॉम्प्लिकेशन लिखिएगा प्यारे दोस्तों, आप में से कितने लोग ये चीज बता सकते हैं? फोटोथेरेपी का मोस्ट कॉमन कॉम्प्लिकेशन जो है वो कौन सा होता है? जब आप बच्चे को फोटोथेरेपी लगा रहे हो तो मोस्ट कॉमन कॉम्प्लिकेशन क्या है? अब आप कमेंट बॉक्स में ये मत लिख देना कि ब्रॉन्ज बेबी सिंड्रोम होता है। ब्रॉन्ज बेबी सिंड्रोम बहुत ही रेयर कॉम्प्लिकेशन है, बहुत ही रेयर, वो मोस्ट कॉमन कभी भी नहीं हो सकता। मोस्ट कॉमन कॉम्प्लिकेशन हमेशा होता है डिहाइड्रेशन। हाइपरथर्मिया भी कॉमन नहीं है, है ना। तो ब्रॉन्ज बेबी दिमाग में मत लाना कभी जिंदगी में, ये मोस्ट कॉमन नहीं हो सकता। डिहाइड्रेशन एक मोस्ट कॉमन कॉम्प्लिकेशन है। कौन सा? डिहाइड्रेशन। फोटोथेरेपी का मोस्ट कॉमन कॉम्प्लिकेशन क्या है? तो डिहाइड्रेशन। इसके अलावा क्या होता है? तो इसके अलावा जो है लाइट की वजह से बच्चे को गर्म ज्यादा होना हाइपरथर्मिया कहलाता है। तो देर में भी चांस ऑफ हाइपरथर्मिया। हमें इन दो बातों का बच्चे में ध्यान रखना है। तो अगर मुझे डिहाइड्रेशन को प्रिवेंट करना है तो बच्चे में फ्लूइड रिप्लेस करता रहूं। भाई डिहाइड्रेशन ना हो इसके लिए क्या देता रहूं बच्चे को? फ्लूइड रिप्लेस करता रहूं। तो डिहाइड्रेशन के लिए तो फ्लूइड रिप्लेस करो, फ्लूइड एडमिनिस्ट्रेशन कर दो, ओरली दे दो, आईवी दे दो। You can give IV fluid, IV या ओरल, कैसे भी आप फ्लूइड दे सकते हो। आप फ्लूइड रिप्लेस करते रहो। तो to prevent the dehydration you have to administer fluid repeatedly. तो एक तो बच्चे को फ्लूइड दे दो, ओरल या आईवी दोनों तरीके से फ्लूइड रिप्लेस कर दो। और दूसरा, अगर हाइपोथर्मिया से बच्चे को प्रिवेंट करना है तो टेम्परेचर चेक करो और बच्चे जो है उसमें टेम्परेचर को बढ़ने से रोको। तो यहाँ पे टेम्परेचर मॉनिटरिंग इंपॉर्टेंट होता है, टेम्परेचर मॉनिटरिंग इंपॉर्टेंट होती है। तो हाइपोथर्मिया के लिए तो बच्चे में करते हैं हम टेम्परेचर मॉनिटरिंग, और डिहाइड्रेशन को प्रिवेंट करने के लिए फ्लूइड रिप्लेस करते हैं, ओरली भी देते हैं और आईवी फ्लूइड भी रिप्लेस करते हैं। ये फोटोथेरेपी के कॉम्प्लिकेशंस को प्रिवेंट करने के तरीके रहते हैं। ये दो बड़े कॉम्प्लिकेशन है फोटोथेरेपी जब हम देते हैं तो। हाँ, एक रेयर कॉम्प्लिकेशन है कि जब बहुत सारा अनकॉन्जुगेटेड बिलिरुबिन कॉन्जुगेटेड में कन्वर्ट हो जाता है और ये कॉन्जुगेटेड बिलिरुबिन जब स्किन में डिपॉजिट होता है तो स्किन का कलर जो है वो बदल जाता है। और स्किन का कलर कैसा हो जाता है? तो स्किन का कलर ब्रॉन्ज कलर हो जाता है। स्किन कलर जब ब्रॉन्ज कलर का हो जाए तो उसको हम बोलते हैं ब्रॉन्ज बेबी सिंड्रोम। क्या बोलते हैं? Bronze baby syndrome. ये फोटोथेरेपी का ही कॉम्प्लिकेशन है, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि मोस्ट कॉमन कॉम्प्लिकेशन नहीं है। This is a rare complication. ये क्या है? ये एक रेयर कॉम्प्लिकेशन है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। फ्लूइड रिप्लेसमेंट करना है और ब्रेस्ट फीडिंग पे जोर देना है। अगर बच्चा कॉन्शियस है तो बेसिक कंसेप्ट तो यही होता है कि ब्रेस्ट फीडिंग करानी है और हर 2-2 घंटे में तो करानी है, और भी ज़्यादा फ्रीक्वेंटली ब्रेस्ट फीड करा सकते हो। ब्रेस्ट मिल्क के अलावा प्लेन वाटर भी बच्चे को पिला सकते हो, क्योंकि पानी की कमी नहीं होनी चाहिए। तरीका चाहे कोई भी निकालो। आप कहोगे सर न्यू बॉर्न बेबी को तो पानी मना होता है, लेकिन जो न्यू बॉर्न बेबी बीमार है और जो फोटोथेरेपी पे है, जो डिहाइड्रेटेड हो रहा है, उसमें पानी मना नहीं होता है। तो पहला अप्रोच तो यही होना चाहिए कि एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीडिंग कराओ, और वो नहीं पॉसिबल हो पा रहा है तो पानी दे दो ऐसे ओरली पीने के लिए। ये बात आपको ध्यान रखनी है फोटोथेरेपी को लेके।
कॉम्प्लिकेशन याद रखना है, लाइट का याद रखना। वैसे तो फोटोथेरेपी की लाइट जो होती है मैक्सिमम 45 सेंटीमीटर की डिस्टेंस होती है, उससे ज़्यादा ऊपर मत करना। मिनिमम कम करते करते हम और नीचे ला सकते हैं, 18 सेंटीमीटर तक ला सकते हैं। सिंगल सरफेस और डबल सरफेस दो तरीके होते हैं फोटोथेरेपी देने के। फोटोथेरेपी जो हम देते हैं वो हम सिंगल सरफेस भी देते हैं और फोटोथेरेपी डबल सरफेस भी होती है। तो दोनों तरीके से फोटोथेरेपी दी जाती है, सिंगल सरफेस और डबल सरफेस। ये तमाम बातें आपको फोटोथेरेपी को लेकर याद रखनी है, एग्जाम में पूछी जाती है। और रेडिएशन का याद रखना है, इंक्यूबेटर का याद रखना है। रेडिएंट वार्मर हाइपोथर्मिया को प्रिवेंट करता है, इंक्यूबेटर भी हाइपोथर्मिया को प्रिवेंट करता है। पानी बच्चे को पीने के लिए दे सकते हैं, कौन सा पानी? डिस्टिल वाटर है ना। ऐसे कोई नॉर्मल पानी यूज ना करें, इन्फेक्शन का रिस्क रहता है छोटे बच्चों में, तो डिस्टिल वाटर बच्चे को पीने को दे सकते हैं, स्टेराइल वाटर होना चाहिए, ये इंपॉर्टेंट बात है। अगला सवाल है, all of the following suggested developmental delay in milestone except. मैंने यहाँ पे 4 माइलस्टोन आपको दिए है, आपको चारों माइलस्टोन को पढ़ना है। पर्टिकुलर एज के साथ में मैंने इसको कोरिलेट किया है और आपको ये बताना है कि इसमें डेवलपमेंटल डिले कौन सा है। हमने 4 माइलस्टोन दिए यहाँ पे, डेवलपमेंटल डिले कौन से में देखने को मिलता है ऐसा हमने यहाँ पे पूछा है, एक्सेप्ट का क्वेश्चन है। पहला है absence of pincer grasp at 9 month, 9 महीने पे पिंसर ग्रास्प का एब्सेंट होना पहला ऑप्शन है। दूसरा, not climbing stair up and down at 2 year, 2 साल पे स्टेयर अप और स्टेयर डाउन नहीं हो रहा है यहाँ पे बच्चा। Not speaking 2 words phrases at 18 महीने पे 2 वर्ड की फ्रेजेस भी नहीं बोल पा रहा है। और not able to sit at 9 month, 9 महीने पे बच्चा बैठ भी नहीं पा रहा है। 4 बातें हमने यहाँ पे बोली। सवाल में हमने पूछा कि डेवलपमेंटल डिले, माइलस्टोन में डेवलपमेंटल डिले को कौन सजेस्ट कर रहा है, एक को छोड़ के, एक्सेप्ट का क्वेश्चन है, एक्सेप्ट का क्वेश्चन है। सभी लोग जवाब लिखे, 4 अलग अलग बातें बोली है, लगभग सभी लोगों ने डी आंसर लिखा है कि the child is not able to sit at 9 month, 9 महीने पे बच्चा बैठ ही नहीं पा रहा है। देखो लाले, आप समझ ही नहीं पा रहे हो सवाल को, सवाल एक्सेप्ट का है। हमने क्या बोला कि all of the following suggested development delay in milestone, सभी डेवलपमेंटल डिले है एक को छोड़ के। सवाल एक्सेप्ट का है ना, तो ये जवाब कैसे होगा? ये तो डेवलपमेंटल डिले है ही। एक 9 महीने का बच्चा अगर बैठ नहीं पा रहा है तो ये डेवलपमेंटल डिले है, तो ये जवाब नहीं होगा ना, क्योंकि आपको जवाब तो देना है कि कौन सा डेवलपमेंटल डिले नहीं है। जब एक्सेप्ट का क्वेश्चन होता ना तो उसी लाइन के पीछे नई वर्ड लग जाता है। सवाल समझ में नहीं आया आपको इसलिए, हाँ ये जो है सवाल ही समझ में नहीं आपको। हम पूछ रहे हैं कि कौन सा माइलस्टोन डेवलपमेंटल डिले को इंडिकेट कर रहा है एक को छोड़ के, तो मतलब कौन सा डेवलपमेंटल डिले नहीं है। अब समझ में आया कुछ?
तो हमने ये बताया कि बच्चा बैठ ही नहीं पा रहा 9 महीने पे। अरे भाई बच्चा बैठने लग जाता है विद सपोर्ट तो 5 महीने पे, है ना। बैठने का कंसेप्ट होता है कि 5 महीने का बच्चा जो है sit with support, with support बैठ जाता है 5 महीने पे, है ना। और 8 महीने का बच्चा बैठ जाता है विदाउट सपोर्ट, और ये कितना हो गया 9 महीने का, अभी भी बैठ नहीं पा रहा, तो ये तो डेवलपमेंट डिले है, ये जवाब नहीं है। एक है not speaking 2 word phrases at 18 month. जब मैं बोलने के माइलस्टोन की बात करूं, है ना, बोलने के माइलस्टोन की, तो मैंने कल भी आपको बताया था कि 3 महीने का बच्चा जो है वो बोलता है कूज साउंड। कूज साउंड क्या होता है? Musical vowel sound, A E I O U, यह musical vowel sound, musical vowel sound. Musical vowel sound क्या होता है? बच्चे बोलते हैं E I O U A I O A I O A I O U, ये क्या है? ये कूज साउंड है, म्यूजिकल वोवल साउंड है। छोटा बच्चा, 3 महीने का बच्चा, 4 महीने के बच्चे में हमने बोला था लाफ अलाउड। लाफ अलाउड मतलब जोर से ठाके मार के हंसता है। और 6 महीने का बच्चा मोनोसिलेबल्स हो जाता है। अब आप कहोगे सर ये मोनोसिलेबल्स क्या होता है? बच्चा सिंगल वर्ड माँ बा ता, ये ऐसे बोलने लग जाता है, इसको मोनोसिलेबल्स कहते हैं। एक सिंगल वर्ड बोलता है माँ बा ता, इसको मोनोसिलेबल्स कहते हैं। और 9 महीने का बच्चा जो होता है वो 22 सिलेबल्स हो जाता है। 22 सिलेबल्स का मतलब होता है इन्हीं वर्ड को 2 बार बोल देता है, माँ माँ बाबा ताता, ये 22 सिलेबल्स कहलाता है। और याद रखिएगा प्यारे दोस्तों, ये जो बच्चा है जब 12 महीने का हो जाता है, 12 महीने की उम्र हो जाती है, तो 1 to 2 words with meaning बोलता है, है ना। 1 से 2 वर्ड बोलता है, साथ में उसका कुछ मतलब निकलता है। तो 1 to 2 words with meaning at the age of 12 month. 12 महीने का बच्चा ऐसा करता है कि 1 से 2 वर्ड विद मीनिंग बोलता है। 9 महीने का बच्चा 22 सिलेबल्स है, 6 महीने का बच्चा मोनोसिलेबल्स है, 4 महीने वाला लाफ अलाउड है और 3 महीने वाला कूज साउंड बोलता है। आगे की हम बात करें 15 महीने का बच्चा, जब यही 15 महीने का हो जाएगा तो इसमें माइलस्टोन आएगा जरगुन। जरगुन मतलब बड़बड़ाना। एग्जाम में ये बहुत फेमस तरीके से पूछा जा सकता है कि जरगुन माइलस्टोन कौन से महीने का है। जवाब है 15वें महीने का माइलस्टोन है जरगुन। बच्चा अपने वर्ड पावर को बढ़ाने लगता है और बढ़ाने के चक्कर में बड़बड़ाने लग जाता है। बढ़ेगा तो कुछ नहीं और बड़बड़ाने लग जाएगा, इसको बोलते हैं बड़बड़ाना। और यही बच्चा जब 18 महीने का हो जाता है तो यहाँ पे एक माइलस्टोन आता है, उसको हम नाम देते हैं 8 to 10 words with meaning. 8 से 10 वर्ड विद मीनिंग। भाई साहब 8 से 10 वर्ड बोल जाता है 18 महीने पे, और 2 साल का होते होते बच्चा तो एक सिंपल सेंटेंस बोल सकता है, सिंपल सेंटेंस।
एक सिंपल सेंटेंस बच्चा बोल सकता है। ये बच्चा देखिए, ये बच्चा 2 वर्ड बोल रहा है 8 महीने पे, 18 महीने पे, जबकि 18 महीने पे 8 से 10 वर्ड हमने बोला था। कितना? 8 से 10 वर्ड विद मीनिंग, और ये 2 वर्ड, तो डेवलपमेंटल डिले हो ही गया, तो इसके हो ही गया, इसके हो ही गया। समझ में आया भाई? 8 से 10 वर्ड जहां बोलना चाहिए था वहां पे बच्चा कितने वर्ड बोल रहा है? 2 ही वर्ड बोल रहा है, तो लेट है ना काफी। 2 वर्ड तो बोल जाता है 1 साल पे, और ये 18 महीने पे भी 2 ही वर्ड बोलता है, तो ये लेट हो गया बच्चा। एक यहाँ पे लिखा हुआ है कि child is not climbing stair up and down at 2 year। 2 साल की उम्र हो गई है, अभी भी सीढ़ी नहीं चढ़ पा रहा है। 15 महीने पे बच्चा जो है सीढ़ी चढ़ना शुरू कर देता है बाई 18 महीने का बच्चा भी बेबी स्टेप, और 2 साल का बच्चा भी अल्टरनेट फीट। तो 2 साल का बच्चा अल्टरनेट फीट से सीढ़ी चढ़ने लग जाता है। ये ना तो सीढ़ी चढ़ पा रहा है ना उतर पा रहा है। उतरना तो फिर भी पॉसिबल नहीं है 2 साल पे, लेकिन चढ़ना तो सीख ही जाना चाहिए, नहीं कर रहा है तो डेवलपमेंटल डिले है। एक लिखा हुआ है कि absence of pincer grasp at 9 month। तो पिंसर ग्रास्प जो होती है 9 महीने पे वैसे भी इमेच्योर होती है, 12 महीने पे जाके मैच्योर पिंसर ग्रास्प आती है। तो अगर किसी बच्चे में 9 महीने पे पिंसर ग्रास्प एब्सेंट है तो ये डेवलपमेंटल डिले नहीं है। 9 महीने पे पिंसर ग्रास्प का एब्सेंट होना डेवलपमेंटल डिले नहीं है, ये आ जाएगी और ये 12 महीने पे आएगी। तो ये जो ऑप्शन ए है प्यारे दोस्तों, 9 महीने पे पिंसर ग्रास्प का क्या होना, एब्सेंट होना, ये बेसिकली डेवलपमेंटल डिले को इंडिकेट नहीं करता है, बाकी सभी करते हैं। सवाल ने यही पूछा है कि सभी डेवलपमेंटल डिले को इंडिकेट करता है एक को छोड़ के। तो ऑप्शन ए जो है कि 9 महीने पे पिंसर ग्रास्प नहीं है, इस बात को छोड़ के बाकी सभी बातें इस बात को इंडिकेट करती है कि जो रसगुल्ला है उसमें डेवलपमेंटल डिले हो गया है। याद रहेगा, 9 महीने पे पिंसर ग्रास्प का एब्सेंट होना ये डेवलपमेंटल डिले नहीं है, क्योंकि ये पिंसर ग्रास्प मैच्योर है जो एब्सेंट होती है। जो पिंसर ग्रास्प होती है वो इमैच्योर होती है, और जब हम पिंसर ग्रास्प लिखेंगे तो पिंसर ग्रास्प हम मैच्योर ही होती है। अब कुछ को पता नहीं है कि पिंसर ग्रास्प क्या होता है, तो मेरे लालों जब आपका थंब और इंडेक्स फिंगर के बीच में कोई चीज को पकड़ते हैं उसको पिंचर कहते हैं। पिंस, चुटकी, आपने सुना होगा ना, एक चुटकी सिंदूर की कीमत तुम क्या जानो रमेश बाबू, औरत की सर का ताज होता है एक चुटकी सिंदूर, है कि नहीं है? तो एक चुटकी सिंदूर को कहते हैं पिंस, है कि नहीं है? बहुत बढ़िया। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, और हम मैच्योर पिंसर ग्रास्प की ही बात करें, ध्यान रखना। हाँ, कोई भी चीज को हाथ में देते तो पकड़ लेता, उसको पिंसर ग्रास्प नहीं कहते लाले। वो माइलस्टोन नहीं है, वो रिफ्लेक्स है। माइलस्टोन पढ़ा रहे हैं, कुछ तो डापा चूक हो रहा है माइलस्टोन और रिफ्लेक्स में। वो जो होता है ना, वो ये जो पिंसर ग्रास्पिंग है ये एक्ट है, और ये आपका ग्रास्पिंग रिफ्लेक्स जो होता है ये पामर रिफ्लेक्स कहलाता है। तो पामर रिफ्लेक्स का एक्ट है पिंसर ग्रास्पिंग, वो ये पिंसर ग्रास्पिंग नहीं है। ये पिंसर ग्रास्पिंग ये वाली पिंसर, वो सर वो अलग अलग बातें हैं, और वो ग्रास्पिंग है, और ग्रास्पिंग है पामर ग्रास्पिंग कहते हैं उसको, और वो एक रिफ्लेक्स है। पिंसर इसको कहते हैं, उसको पाम कहते हैं, पामर ग्रास्पिंग। ऐसे मिक्स मत करो भाई, सब गुड़ गोबर कर दोगे। फिर बता रहे हैं हम, अगर आपको इतना भी पता नहीं होगा कि पिंसर और पामर में फर्क क्या है, ग्रास्पिंग ग्रास्पिंग का फर्क है, अलग अलग बातें हैं। जिसके पीछे ग्रास्पिंग आता है जरूरी थोड़ी कि वो जवाब हो है। एक बच्चा can do the following activity, what is the appropriate age. ये देखो, ये जो बच्चा दो एक्टिविटी यहाँ पे कर रहा है। पहली एक्टिविटी ये क्या कर रहा है कि अपने शर्ट के बटन लगा रहा है, और दूसरी एक्टिविटी ये क्या कर रहा है कि अपनी शू लेसेज लगा रहा है, शू लेसेज और शर्ट के बटन। मुझे लग रहा है कि आप में से कुछ लोगों को तो अभी तक ये काम आता भी नहीं होगा, शू लेसेज वाला, है ना। जितने भी रसगुल्ले बिना शू लेसेज के जूते पहनते हैं ना, उनके ये प्रॉब्लम है, उनको लेसेज बांधना नहीं आता। ये क्या करते हैं, शू लेसेज जो है वो लेते ही नहीं है जूते, बिना लेसेज वाले जूते पहनते हैं। याद देखो, बिना लेसेज के जूते और लेसेज वाले जूते आपके एटीट्यूड को दर्शाते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। टू बी ऑनर, आपको हमेशा लेसेज वाले शूज पहनने चाहिए जिसमें लेस हो। अब क्यों है ये बहुत बड़ी कहानी है, मैं कभी अतई वाली क्लास में बताऊंगा, ये तो पढ़ाई वाली क्लास है, है कि नहीं। तो शू लेसेज, अब आपका इसका जवाब लिखो, जवाब लिखो सभी लोग। अब सभी कहेंगे मुझे आता है, भगवान की सौगंध जिनको आता है ना उनमें से बहुत कम लोग हैं जो लेसेज वाले जूते पहनते हैं, बिना लेसेज वाले पहनते हैं, है कि नहीं। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है लाइफ में, फर्क पड़ता है इन बातों का। The child can do the following act. तो याद रखना, ये जो शू में लेसेज बांधना, देखो शू पहनना और लेसेज बांधना दो अलग अलग बातें हैं। ये जो लेसेज बांधने का काम होता है, जो शू की लेसेज बांधने का, ये एक्ट आएगा बच्चे में 5 साल की उम्र में जाके। याद रखना, ये एक्ट कब आएगा? जब बच्चा 5 साल का हो जाएगा। तो जिन लोगों ने 3 आंसर लिखा, 4 लिखा, ये सब गलत है। ये एक बहुत ही ज्यादा फाइन काम है, और ये काम जो लेसेज बांधने का काम है, ये करने में बच्चे की उम्र जो है वो 5 साल हो जाएगी। तो only 5 year child can tie the shoe laces, है कि नहीं। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर जो है वो डी है, ए बी और सी तीनों ही गलत है। तो एग्जाम में अगर आपको पूछे कि बच्चा जो है ये शू लेसेज या बटनिंग, इसको बटनिंग करना कहते हैं, तो बटनिंग कब सीखता है प्रॉपर तरीके से, तो 5 साल है। दोनों एक्ट के लिए 5 साल का होना चाहिए बच्चा। क्लियर है? अगला question, preterm very low birth weight infant, he is ingesting unfortified breast milk. बच्चा जो है उसने अनफोर्टिफाइड ब्रेस्ट मिल्क का इंजेक्शन किया, प्रीटर्म है और very low birth weight infant है, प्रीटर्म है और very low birth weight infant है, सप्लीमेंटेशन देना है हमें कैल्शियम और विटामिन डी का, क्योंकि उसने जो मिल्क लिया है वो मिल्क कैसा था, अनफोर्टिफाइड था, तो उसमें कैल्शियम और इसकी विटामिन डी की जो है कमी होने की पूरी रिस्क है। ऐसे बच्चे में सप्लीमेंटेशन कितना देंगे? Calcium 80 120 mg per kg per day and vitamin 200 से 400 international unit per day. Calcium 40 to 80 और vitamin D 400 to 1000, calcium 500 to 1000 mg per kg per day और विटामिन डी 200 से 400 international unit per day. Calcium 150 से 200 mg per kg per day और विटामिन डी 200 से 400 इंटरनेशनल यूनिट पर डे। देखो 80 120 40 80 500 1000 150 250 220, ये अलग अलग तो है कैल्शियम की डोज। और विटामिन डी जो है वो 200 से 400, 400 से 1000, 200 से 400, 200 से 400। कहने का बेसिक मतलब है कि विटामिन डी में कई बार 200 400 आया है, तो विटामिन डी तो ज़्यादातर 200 और 400 ही देते हैं, है ना। एक बच्चे के अंदर विटामिन डी का जो डोज होता है वो तो 200 से 400 ही होता है। तो ऑप्शन बी तो अपने आप ही कट गया, 400 से 1000 ये तो अपने आप ही कट गया। तो जिन्होंने बी लिखा है वो तो पहले ही गलत हो गए कि विटामिन डी को कभी भी 400 से 1000 नहीं देते हैं, इसलिए तो धरती गलत हो गया। विटामिन डी जो है मैक्सिमम ही 400 ही होता है, 400 देते हैं ज़्यादातर प्रीफरेंस के रूप में, दोनों में से एक हो तो, नहीं तो हम 200 भी यूज कर सकते हैं विटामिन डी। तो विटामिन डी की कहानी क्लियर हुई, इसलिए बी गलत हो गया। अब हम यहाँ पे कैल्शियम की बात करते हैं, क्योंकि विटामिन डी तो अब सब में सेम है 200 से 400, तो फिर कैल्शियम का सोचेंगे। तो यहाँ पे 80 120 एक रेट है कैल्शियम की डोज है 80 120 mg per kg per day. Calcium है 500 से 1000 mg per kg per day और 150 से 220 mg per kg per day. ऐसा चार ऑप्शन है कैल्शियम को लेके। कितना देते हैं आप बता दो। ए ही होगा, ए गलत है लाले। 80 to 120 mg calcium कम है, 80 to 120 mg calcium कम है, इसलिए ए बिल्कुल गलत है। और अगर आपका जवाब सी है तो ये भी गलत है, क्योंकि 500 से 1000 टोटल कैल्शियम देते हैं, 1 ग्राम कैल्शियम नॉर्मल एक हेल्दी एडल्ट में, तो बच्चे में 500 से 1000 mg per kg per day तो गड़बड़ है, लेकिन आप 150 से 220 mg per kg per day के हिसाब से कैल्शियम इसको भी दे सकते हैं। डी यहाँ पे करेक्ट आंसर है। कितना दे सकते हैं? 150 से 200।
है ना, 20 mg पर kg per day vitamin D, और 200 से 400 इंटरनेशनल यूनिट विटामिन डी। तो यह है कैल्शियम की डोज और यह है विटामिन डी की डोज, और इसको पर डे के हिसाब से देना पड़ेगा। ये RD है यहाँ पे विटामिन डी और कैल्शियम सप्लीमेंट जो है उसका डोज क्या रहेगा, तो हमने दोनों की डोज निकाल के दे दी, 150 220 mg per day और 200 से 400 international unit per day. D correct answer है। ए बी और सी तीनों ही गलत स्टेटमेंट है। एक कैल्शियम की बात करते हैं, एक विटामिन डी की बात करते हैं, ये आपको यहाँ पे ध्यान रखना है, एक कैल्शियम और एक विटामिन डी। <coughs> अगला क्वेश्चन, शादी करा दो भाई इसकी। हाँ, what is the mode of heating in this equipment? इस इक्विपमेंट में हीटिंग का मोड क्या है? ये देखो इक्विपमेंट आपको दिख रहा है, हीटिंग का मोड क्या है? कंडक्शन, कन्वेक्शन, रेडिएशन और नन, चार बातें हैं। इस इक्विपमेंट में हीटिंग का मोड क्या बताओ, चार ऑप्शन लिखे हमने यहाँ पे। हीटिंग मोड क्या है इस इक्विपमेंट में? रेडिएशन है, कंडक्शन है, कन्वेक्शन है, या आपका जो है इनमें से कोई नहीं है। तो हमने बोला एक तो पहले हमने बोला था वो तो कौन सा था, इससे पहले हमने बोला वो कौन सा था प्यारे दोस्तों? Radiant warmer. पहले कौन सा था? Radiant warmer. ये जो रेडिएशन है ये तो था radiant warmer, radiant warmer, radiant warmer जो है ये रेडिएशन मेथड पे काम करता है। कंडक्शन जो होता है, कंडक्शन, कंडक्शन किस पे काम करेगा? डायरेक्ट कांटेक्ट से। इसमें से तो कोई है नहीं, डायरेक्ट कांटेक्ट किसी के नहीं कराता। ऐसा थोड़ी है कि बच्चा पैदा हुआ, अरे ठंडा पड़ रहा है तो इसको है ना गरम गरम सरफेस पे लेटा दो। तो डायरेक्ट कंडक्ट जो करता है, डायरेक्ट कांटेक्ट में जो होता है उसको कंडक्शन मेथड कहते हैं। ये तो जवाब नहीं रहेगा। तो ना तो आपका रेडिएशन रहेगा, रेडिएशन में हमने बोला रेडिएंट वार्मर मेथड पे काम करता है, और डायरेक्ट कांटेक्ट जो होता है वो आपका कंडक्शन मेथड पे। तो ये दो तो जवाब नहीं बनेंगे। तो पीछे एक बचा फिर, और वो कौन सा है? कन्वेक्शन। तो हमारा जो ये हीटिंग का मोड है ये कौन है? ये कौन सा इक्विपमेंट है? इंक्यूबेटर। और इंक्यूबेटर कौन से मोड पे काम करता है? इंक्यूबेटर कन्वेक्शन मेथड पे काम करता है। इससे पहले रेडिएशन की बात हमने कर ली थी, और ये इंक्यूबेटर है। समझ में आया कि नहीं आया? है कि नहीं है? बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन, एक और महत्वपूर्ण प्रश्न है, सवाल को समझे, सीखे और फिर जवाब लिखे। अच्छा सवाल है, as per the perinatal risk stratification of preterm neonate and development outcome, which of the following will constitute a moderate risk category? Moderate risk category, बहुत अच्छा सवाल है, थोड़ा दिमाग लगा के जवाब लिखना।
थोड़ा दिमाग लगा के लिखना। हमने बोला कि as per the perinatal risk stratification, perinatal risk stratification जब हम करते हैं प्रीटर्म नियोनेट में डेवलपमेंट आउटकम देखते हैं तो कौन सा कॉन्स्टिट्यूट जो है वो एक मॉडरेट रिस्क कैटेगरी को यहाँ पे इंडिकेट करता है। मॉडरेट रिस्क कैटेगरी पहला लिखा हुआ है gestation 32 32 30 32 32 week, birth weight और 1000 टू 1500 ग्राम और 1 से 3 दिन of hypoglycaemia. Gestation less than 28 week, birth weight है 1251 से 1500 ग्राम और रसगुल्ला जो है 1 से 4 दिन ऑफ हाइपोग्लाइसीमिया। गेस्टेशन 28 वीक से कम है, बर्थ वेट 1250 ग्राम से कम है, 1 से 4 दिन ऑफ हाइपोग्लाइसीमिया। और गेस्टेशन 30 से 32 वीक है, बर्थ वेट 1251 से 1500 ग्राम है और more than 5 days of hypoglycaemia. Moderate risk category कौन सी है? यहाँ पे जो भी बच्चा 28 वीक से पहले पैदा होता है, ये दोनों बच्चे सीवियर रिस्क कैटेगरी में आते हैं। किसमें आते हैं? सीवियर रिस्क कैटेगरी में, क्योंकि 28 वीक से भी पहले पैदा हुए। जो बच्चा 28 वीक से पहले पैदा होगा वो बच्चा हमेशा सीवियर रिस्क कैटेगरी में काउंट होता है। ये दो तो वैसे भी गलत हो गए। 28 वीक से छोटा बच्चा जो है सीवियर रिस्क कैटेगरी में काउंट होता है। जो बच्चे का गेस्टेशन एज जो है वो 30 से 32 वीक है और बर्थ वेट 1251 से 1500 है और 5 दिन से ज्यादा, तो इसमें माइल्ड रिस्क है। कैसा रिस्क है? माइल्ड टाइप का रहेगा। तो एक ही ऑप्शन हमारे पास में बचता है जो मॉडरेट रिस्क को लेके है और वो है ऑप्शन ए। एक्चुअली में ये तीन पैरामीटर एक साथ दिए हुए हैं। हाइपोग्लाइसीमिया कितना टाइम रहता है, गेस्टेशन एज कितना है, वजन कितना है, तीन पैरामीटर। गेस्टेशन एज दी हुई है, बर्थ वेट दिया हुआ है और हाइपोग्लाइसीमिया का कितना दिन है। इन तीनों पैरामीटर को देख के जब हम जवाब देते हैं तो रिस्क कैलकुलेट होती है और वो तीन तरह की रिस्क हो जाती है, माइल्ड, मॉडरेट और सीवियर। हमें मॉडरेट रिस्क का पूछा है तो ऑप्शन ए यहाँ पे सबसे बेटर जवाब है। जब बच्चे का गेस्टेशन एज 30 से 32 वीक है, यहाँ पे बच्चा 30 से 32 का था पर बर्थ वेट उसका 1215 से 51 था, यहाँ पे 1000 ही है। ये थोड़ा लेस कैटेगरी में आएगा, माइल्ड में, ये मॉडरेट में आ जाएगा, ये सीवियर कैटेगरीज में आते हैं। तो अलग अलग कैटेगरी वाइज यहाँ पे काम रहता है जो आपको ध्यान रखना है। A boy can grasp a rattle and recently he is able to transfer object from hand to hand, he should also be able to. बताओ क्या आंसर होना चाहिए? ये मजेदार क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है।
यहाँ पे 2-3 तरीके के जवाब आ रहे हैं। कुछ लोग ए जवाब लिख रहे हैं, कुछ बी लिख रहे हैं, कुछ सी लिख रहे हैं, कुछ डी लिख रहे हैं, ऐसे 4 जवाब आ रहे हैं, है कि नहीं? हमने बोला एक लड़का है grasp a rattle and recently जो है he is able to transfer object from hand to hand, he should also be able to. जवाब लिखिएगा। देखो ये जो लोग होते हैं ना, ये आपको भ्रमित करने नहीं आते हैं, आप गलत दिशा में हो। ये आपको चेक करते हैं, आपके धैर्य की परीक्षा करते हैं। जिस प्राणी में धैर्य है उनको इन बातों से फर्क ही नहीं पड़ता है। आप लोग क्या है, कोका कोला की तरह हो, थोड़ा हिलाता है कोई तो उफन जाते हो। उफनना नहीं है भाई, ये भी एक तरह की परीक्षा है आपकी। जैसे एग्जाम आपके होते हैं ना लाइफ में, ये भी परीक्षा है कि क्या आप इन चीजों को होते हुए भी धैर्य रख पाते हो। आपको अपनी पढ़ाई करनी है और उन चीजों को साथ में चलने दो। भाई आप बी लिख रहे हो, वो कुछ और लिख रहा हो, उसका जो कमेंट है उसको तुम पढ़ ही काहे को रहे हो, चलने दो उसको, क्या फर्क पड़ता है, है कि नहीं? तो इससे आपका धैर्य पता चलता है कि आप कितने धीरजवान हो। आप पानी की तरह बने रहो एकदम, क्या फर्क पड़ता है, ठीक है चलो, हाँ हाँ, सवाल क्या पूछ रहे हो उसको पढ़ो। लेकिन आपको क्या है, सवाल से ज्यादा तो वो दिखता है, ये आपके अंदर प्रॉब्लम है, उसमें नहीं है। इसलिए हमें अपने आप को थोड़ा सा सुधार करना पड़ेगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अगर आप ग्रास्प करता है बच्चा रेटल, देखो रेटल ग्रास्प कर रहा है और recently he is able to transfer object from hand to hand, rattle grasping आ गई है, तो 3 महीने का हो गया है, 4 महीने का है ना। रेटल ग्रास्प करना, रेटल किसको कहते हैं? वो झुनझुनिया आता है ना जो बच्चा बजाता है झुनझुन झुनझुन झुन, हाँ टंग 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 टंग, वो रेटल कहलाता है, रेटल ग्रास्प, झुनझुनिया बच्चों का। और साथ में वो ऑब्जेक्ट को ट्रांसफर करना सीख गया, तो आप अगर एक हाथ में ऑब्जेक्ट देते हो तो उसको दूसरे में ट्रांसफर कर देता है और फिर नया ऑब्जेक्ट पकड़ लेता है उस हाथ में। इसको बोलते हैं ऑब्जेक्ट को ट्रांसफर करना। तो एक तो रेटल्स और दूसरा ऑब्जेक्ट को ट्रांसफर करना, ये दो बातें यहाँ पे मरीज सीख गया। पहला लिखा है उस मरीज में और क्या कर सकता है वो, एबल टू वॉक से मम्मा और दादा, सिट विथ सपोर्ट और स्टैंड विथ सपोर्ट। तो यहाँ पे आप देखो कि अगर कोई बच्चा ये कर रहा है, रेटल ग्रास्प कर रहा है, तो 4 महीने का हो गया, 4 मंथ, और ट्रांसफरिंग हो गई तो 6 महीने का हो गया। तो बच्चा 6 महीने का तो है, 6 महीने का बच्चा है। वॉक बच्चे में जो है बियर लाइक वॉक, और एक्चुअली में वॉक आएगी 15 महीने में। Child can walk at the age of 15 month. तो 6 महीने का बच्चा 15 का तो हो नहीं सकता, तो समझ लो ये तो नहीं होगा। बच्चा जो है वो मामा और दादा, दो बातें यहाँ पे से, मामा और दादा, ये 22 सिलेबल्स है। 22 सिलेबल्स बच्चा हो जाता है 9 महीने की उम्र में।
By syllables, ये बच्चा हो जाता है 9 महीने की उम्र में, बच्चा भी हुआ है 6 महीने का, तो ये भी हमारी डिक्शनरी से आउट। सिट विथ सपोर्ट, ये जो काम है वो 5 महीने पे कर देता है, 6 महीने पे कर देता है, 5 से 6 महीने पे सिट विद सपोर्ट, तो सपोर्ट के सहारे बैठना ये 5 से 6 महीने में हो जाता है। बच्चा कितना है? 5 से 6 महीने का, ये काम बच्चा कर सकता है। और स्टैंड विद सपोर्ट ये होता है 10 से 11 महीने में, बच्चा भी कितना है? 6 महीने का है। तो ये जो 3 है, स्टैंड विद सपोर्ट से मामा और दादा, एबल टू वॉक, ये तो बाद वाले माइलस्टोन है, अभी 2 साल के बच्चे के लिए नहीं है, है कि नहीं? और ये जो हुआ है, ये जो माइलस्टोन मतलब ये बाद वाले बच्चे के लिए, ये अभी इस 6 महीने वाले बच्चे के लिए नहीं है, क्योंकि ये जो काम है ये 6 महीने के बच्चे का है और ये जो काम है ये भी 6 महीने के बच्चे में रहेगा। सिट विथ सपोर्ट, सपोर्ट के सहारे बैठना, ये 6 महीने का बच्चे में माइलस्टोन रहता है। बाकी सभी बातें यहाँ पे गलत है। अगला क्वेश्चन एक और मजेदार क्वेश्चन है, सोचने पे आपको मजबूर कर देगा। पिक्चर को देखो और अपना जवाब लिखो, पिक्चर को देखो और अपना जवाब लिखो। <coughs> लार्ज फॉर डेट, यहाँ पे सवाल ने हमने सवाल में हमने आपसे क्या पूछा? हमने आपसे पूछा कि large for date neonate with birth weight of 4 kg shows the following finding, what should the nurse underlying abnormality। ये एक अबनॉर्मलिटी यहाँ पे दी हुई है। लार्ज फॉर डेट बेबी है, 4 किलो का वजन है बर्थ के समय, है जहाँ बच्चे 2.5 किलो के पैदा होते हैं, ये 4 किलो का पैदा हुआ है, 2.5 का डबल 5 होता है, है कि नहीं है? तो बच्चा हम तो सोच रहे थे 6 महीने पे डबल होगा और ये तो डबल ही पैदा हुआ है। तो यहाँ पे सवाल ने बोला एक लार्ज फॉर डेट बच्चा है, बर्थ वेट 4 किलो है, कौन सी फाइंडिंग जो है अंडरलाइंग एबनॉर्मलिटी? पहला है congenital hypothyroidism, infant of diabetic mother, mucopolysaccharidosis और सोटोज सिंड्रोम। बहुत इजी सवाल है। The baby is already large for date neonate, इसका मतलब बच्चा पहले से मैक्रोसाइमिक है। मैक्रोसोमिक, मैक्रोसोमिक मतलब लार्ज साइज बेबी, जो भी बच्चा लार्ज साइज होता है वो बच्चा हाइपोथर्मिया की रिस्क पे रहता है। लार्ज साइज का बच्चा जो होता है उसमें हमेशा रिस्क रहती है, रिस्क ऑफ हाइपोथर्मिया।
अब जब बच्चा लार्ज साइज का है और sorry risk of hypoglycaemia, hypothermia भी होता है, हाइपोग्लाइसीमिया इसकी जरूरत इसलिए होती है क्योंकि बच्चा जब मदर के वूम से बाहर आता है तो प्रॉपर तरीके से फीड नहीं कर पाता जितना उसको ग्लूकोज माँ से मिल रहा था, क्योंकि मदर को डायबिटीज थी। तो वो हाइपोग्लाइसीमिया में जाएगा बर्थ होने के बाद में, जो उसकी डेथ का कारण बनेगा। लेकिन बच्चा मदर के वूम में साइज में लार्ज रहेगा और उसको ग्लूकोज नहीं मिलेगा तो उसको प्रॉब्लम तो होगी, जैसे यहाँ पे ये हो रहा है। तो जेनिटल हाइपोथायरॉयडिज्म यहाँ पे जवाब नहीं है, ये तो T3 और T4 hormone की कमी को कहते हैं। जो आपका हाइपोथायरॉयडिज्म है वो T3 और T4 hormone की डेफिशिएंसी है, और जो कंजेनिटल हाइपोथायरॉयडिज्म है उसको क्रिटिनिज्म कहते हैं, cretinism, cretinism, congenital hypothyroidism is known as cretinism. Mucopolysaccharidosis यहाँ पे जवाब नहीं है और शॉर्टोज वैसे भी नहीं है। तो मेरा करेक्ट आंसर है infant of diabetic mother. Diabetic mother का जो इन्फेंट है उसके लिए यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है कि डायबिटिक मदर का बच्चा जो है उसमें माँ को ग्लूकोज ज़्यादा रहता है, प्लासेंटा से बच्चे में जाता है। मदर के वूम के दौरान बच्चे को खूब ग्लूकोज मिलता है, बच्चा ग्लूकोज खाता है और खूब इंसुलिन बनाता है, इंसुलिन खूब बनाता है, इसलिए बच्चा साइज में भी एकदम मजबूत हो जाता है, है कि नहीं। और उस फूड को यूज़ करता है। बच्चा बर्थ हो गया और अभी भी उसको उसी अमाउंट में वो चाहिए जो है ग्लूकोज, लेकिन बर्थ होने के बाद में ग्लूकोज उस अमाउंट में मदर नहीं पिला पाती है, तो बच्चा बर्थ होने के बाद में हाइपोग्लाइसीमिया में जाता है। तो जो बच्चा डायबिटिक मदर का बच्चा है या मदर को डायबिटीज थी, प्रेगनेंसी हो गई और मदर को प्रेगनेंसी होने के बाद में डायबिटीज हुई, जिसको गैस्ट्रेशनल डायबिटीज कहते हैं, उन सभी केस में बच्चा जो है वो पैदा होने के बाद में हाइपोग्लाइसीमिया में जाता है। प्लाज्मा ग्लूकोज लेवल 40 mg पर dL से कम होता है। बार बार एक तो ब्रेस्ट फीडिंग पे जोर देंगे, घर वालों को कहेंगे खूब इसको पानी दूध पिलाओ बच्चे को, बार बार पिलाओ, फ्रीक्वेंटली पिलाओ। और दूसरा इसके अंदर क्या इंतजाम करता है हाइपोग्लाइसीमिया को रोकने के लिए, हाइपोग्लाइसीमिया को रोकने के लिए blood sugar monitoring and if needed formula feed should be given, वो भी देने का प्रयत्न करते हैं। तो बी करेक्ट आंसर है इन्फेंट ऑफ डायबिटिक मदर। अगला question, 32 week 1400 gram neonate is born to the primigravida. The baby did not require resuscitation and showed stable vital. The baby was transferred to the NICU. How would you manage the feeding of the patient? 1400 ग्राम का बच्चा है, 32 वीक पे पैदा हुआ है, प्राइमी ग्रेविडा है, nurse did not require resuscitation का जरूरत नहीं है, स्टेबल बच्चा है, ट्रांसफर कर रहे हैं NICU से, NICU में ट्रांसफर कर रहे हैं। How will you manage the feeding of the patient? उसका फीडिंग कैसे मैनेज करेंगे?
32 वीक, 1400 ग्राम का neonate, primigravida, baby did not require resuscitation and shows stable vital. The baby was transferred to the NICU. How will you manage the feeding of the patient? इस पेशेंट की फीडिंग जो है, फीडिंग उसका मैनेज क्या रहेगा इस बच्चे में? Start total enteral feeding and IV nutrition not required. पूरा एंट्रल फीडिंग देंगे, आईवी न्यूट्रिशन की जरूरत नहीं है। Start IV nutrition with minimal enteral feeding. Start IV nutrition and introduce feed on second day of life. Start parenteral nutrition. Start parenteral nutrition and institutes oral feeding on second day of life. चार ऑप्शन है। पहला टोटल एंट्रल फीडिंग देंगे, आईवी नहीं देंगे। आईवी देंगे मिनिमल एंट्रल के साथ में, आईवी देंगे nutrition and introduce feed on second day of life. Start करेंगे parenteral nutrition and institute oral feed on second day of life. सुनो, 28 वीक से छोटे बच्चे में आईवी फ्लूइड देते हैं, क्योंकि बच्चा न तो सक कर सकता है न स्वेलो कर सकता है। 28-29 वीक के बच्चे को, 28-29 वीक बच्चा, 29 30, 29 30, सॉरी 28 से कम, 29 30, 31 32, 33 34 और मोर देन 34। हमने आपको पहले भी बताया, ये जो एज है, ये एज या तो आई फ्लूइड दे दिया, ये जो एज है 29 30 31 32, एक तो ये उम्र है और एक ये है और एक ये है। तो यहाँ पे हम बात करेंगे कि इस मरीज में जो बच्चा 29 30 है, 31 32 है, ऐसे मरीज में सकिंग नहीं होती है, स्वेलोइंग होती है, है ना। 29 30 का बच्चा है, इसमें सकिंग नहीं होती है, स्वेलोइंग होती है। सॉरी 31 32 का बच्चा, तो 29 30 के बच्चे में तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे एनजी या ओजी लगाएंगे, एनजी या ओजी, एनजी और ओजी। ये जो बच्चे रहते हैं 31 32 या 33 34, ऐसे बच्चों को हम क्या करते हैं, कटोरी से पिलाते हैं, कटोरी।
कटोरी स्पून। और ये जो बच्चे हैं इनके अंदर कटोरी यूज करता है क्योंकि यहाँ पे स्वेलो है, सकिंग नहीं है, और यहाँ पे बच्चे को डायरेक्ट ब्रेस्ट फीडिंग करा सकते हैं। एक तरीका रहेगा आपका आईवी फ्लूइड, एक तरीका एनजीओजी, एक है कटोरी और एक है डायरेक्ट ब्रेस्ट फीडिंग। अलग अलग गैस्ट्रेशनल एज के आधार पे। इस सवाल ने बोला कि 32 वीक का बच्चा है तो गैस्ट्रेशनल एज है 32 वीक, ये 32 वीक में आता है, और इस बच्चे को हम फीड देते हैं तो क्या तरीका? तो आप देखो 32 वीक पे कटोरी चम्मच पे आ गए, एंट्रल फीडिंग पे आ गए, हम आईवी नहीं लगा रहे हैं, एनजी भी नहीं लगा, हम तो enteral feeding दे। Enteral feeding start total enteral feeding and IV nutrition not required. Start total enteral feeding, enteral feeding ही देंगे, आईवी न्यूट्रिशन का जरूरत नहीं है। यहाँ पे आईवी न्यूट्रिशन लिखा जो गलत है, स्टार्ट आईवी न्यूट्रिशन गलत है, स्टार्ट पेरेंटल का मतलब ही आईवी रहता है। तो तीनों ही ऑप्शन में आपने देखा होगा आईवी न्यूट्रिशन का जिक्र हो रहा है। हम कह रहे हैं इसको नहीं देना है, आपको पूरा एंट्रल फीडिंग ही देना है, क्योंकि एट प्रेजेंट सिनेरियो में बच्चे को आईवी न्यूट्रिशन का रिक्वायरमेंट ही नहीं है। एट प्रेजेंट सिनेरियो में इस केस स्टडी में आईवी न्यूट्रिशन का जिसका रिक्वायरमेंट नहीं है वो हम काहे को दे, तो हमें देना भी नहीं है। आईवी न्यूट्रिशन की यहाँ पे जरूरत भी नहीं है और हम देंगे भी नहीं। ये एक सिंपल सा कंसेप्ट है। अगला question, in development of language a child is able to tell story by. Language development के अंदर चाइल्ड कैपेबल है स्टोरी बताने में। कौन सी उम्र में बच्चा जो है स्टोरी बताने के लिए कैपेबल है? डेवलपमेंटल माइलस्टोन की कौन सी उम्र में जाते हुए बच्चा स्टोरी बता सकता है? कंफ्यूजन है बताओ, सॉल्यूशन दे देते हैं। कहाँ कंफ्यूजन है ससुरा? कंफ्यूजन बताओ। अच्छा, जिसको कंफ्यूजन नहीं है वो अगरबत्ती लगाओ, अगर कंफ्यूजन है वो भी लगाओ, क्योंकि अगरबत्ती से सारे कंफ्यूजन दूर हो जाते हैं, ऐसा बाबा रणछोड़ दास कहते हैं। अगरबत्ती लगाओ, क्योंकि नन्ही चींटी जब दाना लेकर चलती है, चढ़ती दीवारों पर 100 बार फिसलती है। मन का विश्वास रगों में साहस भरता है। चढ़कर गिरना और गिरकर चढ़ना कभी नहीं अकरता है। आखिर उसकी मेहनत बेकार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। कोशिश पूरे मन से पूरे दिल से करनी है प्यारे दोस्तों, तब कहानी आपके हिस्से में आएगी, है कि नहीं? ये सवाल क्या कह रहा है? Developmental of language, a child is able to tell story. अगर एक बच्चे को हम बोले कि कहानी सुनाओ ना, तो कहानी कब सुनाएगी बच्चा? कहानी सुनाने की उम्र जो है बच्चे की कौन सी रहती है, ऐसा सवाल ने पूछा है। लैंग्वेज, तो कहानी बच्चा सुनाता है 4 साल पे। 1, 2 या 3 साल के बच्चे को कहानियां नहीं सुनानी है। 4 साल का बच्चा can tell a story, ये स्टोरी बोल सकता है। डी यहाँ पे करेक्ट आंसर है। 4 साल का बच्चा स्टोरी। अगला question, What is seen in this baby with cerebral damage due to the kernicterus? ये जो बच्चा है इस बच्चे के अंदर सेरिब्रल डैमेज हुआ और उसके होने का कारण है कर्निक्टरस। देखो एक होता है बिलीरुबिन, और बिलीरुबिन का लेवल जब ब्लड में बढ़ता है, बिलीरुबिन, और बिलीरुबिन का लेवल जब इंक्रीज हो जाता है तो ये बिलीरुबिन जाके डिपॉजिट होता है ब्रेन में। बिलीरुबिन का ब्रेन में kernicterus, kern is the brain और इक्टरस is the bilirubin. तो कर्ण के अंदर चला गया इक्टरस, मतलब ब्रेन के अंदर चला गया बिलीरुबिन, और जब ब्रेन में बिलीरुबिन चला जाता है तो इसको कर्निक्टरस कहते हैं, और कंडीशन हाइपर बिलीरुबिन में आई। तो जब हाइपर बिलीरुबिन में होता है, ब्रेन में बिलीरुबिन चला जाता है, कर्निक्टरस की कहानी होती है। तो कौन से बच्चे में सेरिब्रल डैमेज होगा कर्निक्टरस से? Moro reflex, tonic neck reflex, neck rigidity या ओपिस्थोटोनस। अब आप इस बच्चे को देखो और इस बच्चे के पोस्चर को देखो और आप जवाब दे सकते हो इस सवाल का कि क्या जवाब होना चाहिए। भाई कोई भी बच्चा जिसको सेरिब्रल डैमेज होगा कर्निक्टरस की वजह से, वो ऐसा हो जाएगा। इस पोस्चर को हम नाम देते हैं ओपिस्थोटोनस पोस्चर। कर्निक्टरस का साइन है ये। कर्निक्टरस के आज बच्चे को कौन सा posture, Moro reflex, tonic neck reflex, ये दोनों तो रिफ्लेक्सेज है। और नेक रिजिडिटी मेनिंजाइटिस के कार्डिनल साइन में आता है। अगर मुझे ये कोई कहे कि मोरो रिफ्लेक्स क्या होता है तो एक बहुत आसान तरीका है। हम न्यू बॉर्न बेबी को होल्ड करते हैं हैंड में, एक बच्चा है और इसको मैंने हाथ में होल्ड किया, एक हाथ से उसकी नेक को, बैक को सपोर्ट दिया, एक हाथ से नेक को सपोर्ट दिया। सडनली मैंने क्या किया, नेक का सपोर्टिंग हैंड हटाया तो नेक बैकवर्ड फॉल हुई। मैंने बच्चे को ऐसे पकड़ा, एक हाथ से नेक को सपोर्ट किया, एक हाथ से बॉडी को सपोर्ट किया। सडनली क्या होता है, नेक का सपोर्ट हटाया, नेक बैकवर्ड फॉल हुई, तो बच्चे ने तीन रिएक्शन दिए। बच्चे ने क्या किया, एबडक्शन किया, अपनी बॉडी से दूर ले गया हाथ, ऐड किया और साथ में क्राई किया। तो बच्चे का ये जो एक्ट है, एबडक्शन, एडक्शन और क्राई, इसको हम किस नाम से जानते हैं, मोरो रिफ्लेक्स के नाम से जानते हैं, जो यहाँ पे गलत जवाब है। मोरो रिफ्लेक्स होता है एबडक्शन, एडक्शन और क्राई, और ये 6 महीने पे रिजॉल्व हो जाता है। याद रखना, मोरो रिफ्लेक्स कब गायब होता है, 6 मंथ की एज पे गायब हो जाता है। तो कर्निक्टरस में मोरो रिफ्लेक्स एब्सेंट होगा, है कि नहीं है? हाँ, तो ये तो जवाब नहीं है। टॉनिक नेक रिफ्लेक्स, जिधर बच्चे की नेक है उधर टोन है। होता क्या है कि जैसे अगर यहाँ पे कॉर्नर ऑफ the mouth को टच करो, है कि नहीं है, और बच्चा उधर हेड को टर्न करता है, माउथ को वाइड ओपन करता है, ये तो होता है आपका रूटिंग रिफ्लेक्स। रूटिंग रिफ्लेक्स में when touch the corner of the mouth, baby turn the head, open the mouth. और दूसरा रिफ्लेक्स होता है वो है टॉनिक नेक रिफ्लेक्स, जिसमें जिधर नेक है उधर टोन है, टोन मतलब एक्सटेंशन है, और ऑपोजिट साइड में क्या है, फ्लेक्शन है।
इधर नेक है तो इधर टोन है, इधर फ्लेक्शन है, तो जिधर नेक है उधर टोन है, ऑपोजिट साइड में फ्लेक्शन है, इसको टॉनिक नेक रिफ्लेक्स कहते हैं। और ये जो रिफ्लेक्स है ये भी जन्म के समय होता है, 3 से 4 महीने में गायब होता है। तो मोरल रिफ्लेक्स 6 महीने पे और टॉनिक नेक रिफ्लेक्स 3 से 4 महीने पे गायब होता है। दोनों ही रिफ्लेक्स इंपॉर्टेंट है। और एक रूटिंग रिफ्लेक्स मैंने अभी बता दिया, वो भी 3 से 4 महीने में जाता है। ये सभी बातें जो है वो हम बात करते हैं रिफ्लेक्सेज में जो नॉर्मल होता है। नेक रिजिडिटी जो है वो मेनिंजाइटिस का साइन है, मेनिंजाइटिस का। नेक रिजिडिटी में जो बच्चे को मेनिंजाइटिस होती है उसकी गर्दन रिजिड हो जाती है। रिजिड नेक को जब आप फ्लेक्स करने की कोशिश करते हैं बच्चे को पेन होता है, तो पेन की वजह से अपने लेग का फ्लेक्शन करता है, इसको पॉजिटिव कर्निंग साइन कहते हैं। क्या बोलते हैं? कर्निंग साइन। इसके साथ में होता है कर्निंग साइन और दूसरा होता है ब्रूडजिंस्की साइन, ब्रूडजिंस्की साइन। तो पॉजिटिव कर्निंग साइन और पॉजिटिव ब्रूडजिंस्की साइन। नकल रिजिडिटी, नेक रिजिड होती है फिर भी उसको फ्लेक्स करते हैं तो लेग का फ्लेक्शन। दूसरा, बच्चे को सीधा लेटाते हैं और सीधा लेटा के 90 डिग्री के एंगल पे और एबडक्ट कराते हैं ये, तो 90 डिग्री पे लेके क्या करना, एबडक्शन। तो बच्चे को क्या होगा, हेमस्ट्रिंग पेन होगा। क्या होगा, हेमस्ट्रिंग में पेन होगा। और ये जो हेमस्ट्रिंग पेन है ये भी बच्चे के अंदर मेनिंजाइटिस को इंडिकेट करता है। पॉजिटिव ब्रूडजिंस्की साइन और पॉजिटिव कर्निंग साइन मेनिंजाइटिस में। और ये आपका जो है नकल रिजिडिटी एक और साइन होता है। जब मैं कंडक्टर्स की बात करता हूं तो बिलिरुबिन किसको अफेक्ट कर देता, ब्रेन को। और when bilirubin in brain kernicterus, तो इलाज क्या रहेगा, कर्निक्टरस का इलाज क्या रहेगा कि बच्चे में ब्रेन में बिलिरुबिन ना जाए, इसलिए बिलिरुबिन के लेवल को कम रखो। और कम रखने का तरीका है एक्सचेंज ब्लड ट्रांसफ्यूजन और phototherapy. Whenever you using the exchange blood transfusion और phototherapy, there is less chance कि बच्चे में ये प्रॉब्लम हो, कंडक्टर्स का प्रॉब्लम हो। ये बिलिरुबिन को कम रखना है, वो इंपॉर्टेंट है। अगला question, the appropriate to the neonate presenting with vaginal bleeding on day 4 of life is. Appropriate approach क्या होगा एक नियोनेट में जो प्रेजेंट हुआ है वेजाइनल ब्लीडिंग के साथ में, और वो भी कब, 4 डे ऑफ लाइफ, जन्म के चौथे दिन पे, फोर्थ डे पे, फोर्थ डे पे पर वेजाइनल ब्लीडिंग हो रही है एक फीमेल नियोनेट में, तो आप इसको कैसे अप्रोच करोगे? विटामिन के लगाओगे, ब्लीडिंग डिसऑर्डर को इन्वेस्टिगेट करोगे, कुछ भी नहीं करोगे, या 10 ml पर kg fresh frozen plasma लगाओगे 4 घंटे में।
देखो यहाँ पे हमने क्या बोला, चार दिन की बच्ची है, 4 दिन की, और पर वेजाइनल ब्लीडिंग हो रही है, नियोनेट उम्र है, 4 ही दिन की बच्ची है, पर वेजाइनल ब्लीडिंग होती है मेंस्ट्रुअल साइकिल के दौरान, और ये मेंस्ट्रुअल साइकिल जो है वो एक हार्मोनल इन्फ्लुएंस से होता है, जो कि प्यूबर्टी का लेट साइन होता है। हम पढ़ते हैं प्यूबर्टी के साइन में थैलार्की, एड्रीनार्की, प्यूबार्की, मेनार्की, है ना, ग्रोथ स्पर्ट और मेनार्की, ग्रोथ स्पर्ट और मेनार्की। और इनके अंदर मेंस्ट्रुअल साइकिल जो होता है, मेंस्ट्रुअल साइकिल वो स्टार्ट होता है प्यूबर्टी के लास्ट साइन के रूप में, लेकिन उसके अंदर जो नियोनेट होता है उसके अंदर बर्थ के समय से वो स्टार्ट हो गया है। तो जब बर्थ के समय परवेजनल ब्लीडिंग हो रही है तो इसका इम्पैक्ट हमेशा रिलेटेड है वहाँ पे रीजन मदर से। तो क्या होता है वहाँ पे कि जब भी ये हो रही है तो इसको स्यूडो मेंस्ट्रुएशन कहते हैं। क्या बोलते हैं? Pseudo menstruation. और मैंने आपको बताया था ये फॉल्स मेंस्ट्रुएशन है, स्यूडो मेंस्ट्रुएशन कहते हैं। और इस स्यूडो मेंस्ट्रुएशन के साइन में ये प्रॉब्लम रहती है per vaginal bleeding on day 4। तो इसमें कुछ करने का जरूरत नहीं है, हाँ मॉनिटर करते रहो, पर ब्लीडिंग को रोकने के लिए विटामिन के देना या ब्लीडिंग डिसऑर्डर मॉनिटर करना या ऐप कुछ नहीं देना है आपको। तो ये जो हो रहा है वो ऑटो रिजॉल्व हो जाएगा, कोई स्पेसिफिक थेरेपी की जरूरत नहीं है, क्योंकि मदर के हार्मोन के विड्रॉल इफेक्ट की वजह से हो रहा है। बेबी मदर के वूम से बाहर आई है, हार्मोन का विड्रॉल इफेक्ट हो रहा है, और ये जो हो रहा है वो विड्रॉल इफेक्ट के हो रहा है, इसमें कोई स्पेसिफिक थेरेपी काम में नहीं लेना है। बाकी जब भी बॉडी में कोई ब्लीडिंग डिसऑर्डर होता है, आपने देखा होगा एफएफपी लगाते हैं, विटामिन के लगाते हैं, क्लॉटिंग फैक्टर देते हैं, सारे के सारे क्रायोप्रिसिपिटेट देते हैं, प्लेटलेट भी चढ़ाते हैं कई बार जरूरत होती है तो। लेकिन यहाँ पे उन सब की जरूरत नहीं है, यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, क्योंकि ये कंडीशन जो होती है वो नॉर्मल मानी जाती है एक फीमेल चाइल्ड में due to the withdrawal effect of maternal hormone. लिख लीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है, एग्जाम में आने योग्य सवाल है, क्योंकि इसमें जिसमें बातें ट्रिकी होती है वो एग्जाम में पूछे जाते हैं, इसमें ट्रिकी बातें हैं। कौन सा माइलस्टोन जो है सीक्वेंस में लिखेगा इन चारों को। देखो बच्चा क्या क्या कर रहा है और उनको सीक्वेंस के अनुसार आपको जमाना है। पहले क्या होगा, बाद में क्या होगा, फिर क्या होगा, फिर क्या होगा, फिर क्या होगा, ऐसे एक एक करके आपको यहाँ पे सजाना है इनको। तो माइलस्टोन की शक्ल दे के पहले माइलस्टोन का नाम पता होना चाहिए और फिर आप इनको सीक्वेंस में जमा पाएंगे।
समझ में आया माइलस्टोन कौन कौन से है ये? देखते हैं कौन सीक्वेंस से ही बना पाता है इनकी आप में से। अच्छा, सभी सीक्वेंस को छोड़ो, इन चार में से सबसे पहले कौन सा माइलस्टोन आएगा? एक तो ये कॉमन दिमाग लगा लो, आधा तो आप वहां पे ऐसे ही पहुंच जाओगे आंसर तक। इन चार में से सबसे पहले कौन सा? अरे भाई कट कॉपी पेस्ट काय को करो, जितने भी डी लिख रहे हैं ना सबका खोटा है। ये लो, मतलब एक कॉमन सेंस रखो कि टिकाए जा रहे हो, रुक ही नहीं रहे हो, है ना। किसी का देख के नहीं लिखना है, पॉसिबल ही नहीं है कि डी हो, क्योंकि डी में सबसे पहले सी है, और सी में क्या हो रहा है? ये कौन सा माइलस्टोन है पता चला कुछ तुम्हें? ये होता है hugging and kissing, hugging and kissing. और बच्चा मां को हग और किस करता है 15 महीने की उम्र में। अब 15 महीने का बच्चा पहला माइलस्टोन कैसे हो जाएगा इन सब में? ये जो हो रहा है ये सोशल स्माइल थोड़ी है बे, <laughs> सोशल स्माइल है ये। तो माँ कहाँ आ गई साथ में सोशल स्माइल में? सोशल स्माइल ऐसी होती है? सब गुड़ गोबर कर दिया तुम लोगों ने। अबे ये माँ के गले लगा हुआ है बच्चा, देखो माँ को हग कर रहा है, माँ को किस कर रहा है, ये 15 महीने पे जाके होता है। इसको कौन कह रहा है सोशल स्माइल है ये, है ना। तो ये जो है ये तो बहुत ही गंभीर बात हो गई आप लोगों के लिए, तो ये तो नहीं होगा सबसे पहले, ठीक है। अब जो आंसर ये लिख रहे हैं, देखो D answer, B answer लिख रहे हैं, ये भी गलत है। देखो डी पे कौन है ये? यस सिट विद सपोर्ट, देखो ये पकड़ के बैठा हुआ है तो सिट विद सपोर्ट कहते हैं इसको। और सिट विद सपोर्ट कौन से महीने का माइलस्टोन है? ये 5वें महीने का माइलस्टोन है, 5 से 6 महीने का, मैं इसको 6 महीने बोल सकता हूँ। ये 6 मंथ का माइलस्टोन है, 6 मंथ का, 6 महीने पे होता है ये। कब होगा? 6 महीने पे। ये जो है ना ये सिट विदाउट सपोर्ट, यह सिट विदाउट सपोर्ट। और बिना सपोर्ट के बच्चा कब बैठता है? बिना सपोर्ट के बच्चा बैठता है 8 महीने पे। ये 8 महीने का माइलस्टोन है। ये छठे महीने का माइलस्टोन है, ये 15 महीने पे है। और ये मिररिंग कर रहा है 4 महीने का है, 4-5 महीने का। सबसे पहले तो ये होगा 5वें महीने वाला, चौथे महीने वाला, 5वें महीने वाला जो मिररिंग कर रहा है, है ना। फिर कौन सा होगा? 6 महीना, देखो 5 महीना पहले ए, है ना, फिर 6 महीने वाला डी, फिर उसके बाद में 8 महीने वाला बी और 15 महीने वाला सी। ADBC, ADBC है सी में, ये भी गलत है, ABCD नहीं है, ADBC है, ये ऑप्शन सी में। मिररिंग 5 महीने पे, मिररिंग 5 महीने पे, सिट विद सपोर्ट 6 महीने पे, विदाउट सपोर्ट 8 महीने पे, और हगिंग एंड किसिंग 15 महीने पे। समझ में आया? माइलस्टोन ला लो। अरे फोटो देख के माइलस्टोन देखना था, अब तो सी वाला कर दें, बहुत बढ़िया। हम क्या कर दें, आपको करना है, है कि नहीं है? हाँ, हमने तो किया हुआ है। एग्जाम है 2 तारीख को, पता ही नहीं है। 2 तारीख बहुत अद्भुत दिवस है नर्सिंग के इतिहास में, क्योंकि उस दिन 2 2 3 3 एग्जाम है, तो अद्भुत दिवस हो गया अपना आप, और होना भी चाहिए। हम सबका एक टारगेट है कि एग्जाम होना चाहिए, तो एग्जाम होगा तभी मजा आएगा। और इस अद्भुत दिवस पे बहुत जबरदस्त आप लोगों के लिए एक तरीके के क्वेश्चंस, महत्वपूर्ण क्वेश्चन, पूछे जाने वाले क्वेश्चन। एक full term baby exclusive breast feed करा रहे हैं, end of 1 week, end of 1 week, है कि नहीं है? यहाँ पे हमने क्या बोला कि एक बच्चा है और ये बच्चा एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीड कर रहा है, end of 1 week was passing golden yellow stool. बच्चा जो है वो गोल्डन येलो स्टूल पास कर रहा है। बच्चा क्या कर रहा है? गोल्डन येलो स्टूल पास कर रहा है। अब सवाल ने क्या बोला है? सवाल ने क्या बोला है कि at the end of 1 week was passing golden yellow stool and was found to have adequate hydration. Adequate hydration बच्चा ने वहां पे प्राप्त किया, गोल्डन येलो स्टूल और adequate hydration with normal systemic examination, साथ में normal systemic examination. The weight of the baby was just same as it was birth. Birth के समय के जितना ही वजन है उसका। पीडियाट्रिशियंस now advice, क्या एडवाइस करेंगे बताओ? सवाल ने क्या बोला है कि golden yellow exclusive breast feed पे है बच्चा, 1 week was passing golden yellow stool. बच्चे ने जो स्टूल पास किया वो कैसा पास किया? Golden yellow stool and was found to have adequate hydration. Hydrated बच्चा है विद नॉर्मल सिस्टमिक एग्जामिनेशन के साथ में। जब हमने वजन किया बच्चे का तो उतना ही आया जितना जन्म के समय था। तो give oral solution with breast feeding, start top feeding, investigate for lactic acidosis, reassure the mother that nothing is abnormal. आसान है। आप बच्चे को एग्जामिन कर रहे हो एक सप्ताह पे, तो हम कहते हैं कि बच्चा जन्म लेता है, जन्म लेने के बाद में पहले 7 दिन में वजन को लॉस करता है 10% एक टर्म और 15% एक प्री टर्म, है ना। फर्स्ट वीक ऑफ लाइफ में, फर्स्ट 7 डेज में फर्स्ट 7 डेज में बच्चा लॉस करता है, वेट लॉस, और ये वेट लॉस कितना करता है, 10% एक टर्म और 15% एक प्री टर्म। ये तो इसका वेट लॉस है, ये तो क्या है, ये तो वेट लॉस है। और इसको बच्चा रीगेन करता है अगले 3 दिन में, तो बच्चे का वजन उतना ही है जितना जन्म के समय। एक तो ये बात बोली गई क्योंकि उसने लॉस किया तो खोया वो पाया, और दूसरा बच्चा जो है उसका क्या हो रहा है, वो बच्चा जो है गोल्डन येलो स्टूल पास कर रहा है। इसका मतलब कोई भी समस्या नहीं है। अगर बच्चा स्टूल पास कर रहा है, यूरिन पास कर रहा है, वजन उसका जितना जन्म के समय था उतना वापस हो गया है, तो सभी समस्याओं का निवारण हो चुका है। बच्चा किसी दिक्कत में नहीं है, उसको कोई ओरल सॉल्यूशन देने की जरूरत नहीं है, कोई उसको टॉप फीडिंग नहीं करानी है, कोई लैक्टिक एसिडोसिस का पंगा नहीं हुआ है। हाँ, ब्रेस्ट फीडिंग हम कराते हैं पर ओरल सॉल्यूशन काहे को देना। मदर को रीअश्योर करें कि बच्चा एकदम नॉर्मल है, कोई अबनॉर्मलिटी नहीं है, और उसको दूध पिलाते रहो। तुम उसको क्या करते रहो, कंटिन्यूस ब्रेस्ट फीडिंग कराओ और अच्छे से जम के दूध पिलाओ, तो बच्चे में कोई समस्या होने की रिस्क होगी भी नहीं। और यहाँ पे तो कोई रिस्क है भी नहीं। मदर को कहेंगे यहाँ पे कोई रिस्क नहीं है, रीअश्योर कर देंगे मदर को कि nothing is abnormal, everything is normal, baby is absolutely normal, there is no problem with that particular child. उस रसगुल्ले के साथ में कोई समस्या अभी तक हुई ही नहीं है। अगला क्वेश्चन, एक और मौका देता हूं आपको मैं सही होने का, बता दो अब इसको, पहले कौन सा आएगा और बाद में कौन सा आएगा, बताओ लालो, बताओ जल्दी बताओ, पहले कौन सा बाद में कौन सा। 4 फोटो है, बहुत आसान है। देखो ये जो बच्चे 4 है इसमें आप देखो, ये तो अभी तक भाई साहब सो ही रहे हैं, है ना, इनमें तो कोई नेक होल्डिंग भी नहीं आई है। तो ये जो ऐसा बच्चा है, ये बच्चा कितने महीने का होगा, रोल्स ओवर कर सकता है, 3-4 महीने का होगा, है ना। ये बच्चा बर्थ हुआ है, नेक होल्डिंग फिर भी कर सकता है लेकिन लेटा हुआ है, तो ये 3-4 महीने का है। ये जो बच्चा ट्राईपोड फैशन में बैठा है ये 6 महीने का है, रो रहा है देखो, और तुम्हारी तरफ आस भरी निगाहों से देख रहा है कि तुम सही जवाब लिखोगे। ये जो ये बच्चा है सपोर्ट के सहारे चल रहा है, 11 महीने का बच्चा, स्टैंड विथ सपोर्ट, 11 महीना 12 महीना। और ये जो बच्चा सीढ़ी चढ़ रहा है और विद बेबी स्टेप, 18 महीने के आसपास का बच्चा है, 18 मंथ।
है ना। तो डी सी फिर ए फिर बी, डी सी ए और बी ऑप्शन सी में देख लो। पहले 4 महीना, फिर 6 महीना, फिर 11 महीना, फिर 18 महीना, तो ये सीक्वेंस ऐसे सेट होगी। तो पहले डी आएगा, फिर सी आएगा, फिर ए आएगा, फिर बी आएगा, ये इस तरीके से सीक्वेंस चलेगी, है कि नहीं है? आसान है कि भाई बच्चा क्या कैसे करेगा, तो ये तरीका रहेगा बच्चे का, ये सीक्वेंस ऐसे चलेगी। अगला है which of the following milestone is not develop at 1 year. एक साल पे कौन सा माइलस्टोन डेवलप नहीं होता है? 1 ईयर ऑफ एज, एक साल का रसगुल्ला हो गया है और एक साल पे कौन सा माइलस्टोन डेवलप नहीं होता है, नहीं होता है ये पूछा, ध्यान रखना। एक साल पे कौन सा माइलस्टोन डेवलप नहीं होता? पहला लिखा है स्टैंड विदाउट सपोर्ट होता है, प्ले पीक ए बू हो जाता है, can speak mama and papa हो जाता है, क्या नहीं होता है? बताओ रे लालो। एक साल पे कौन सा माइलस्टोन? देखो स्टैंड विदाउट सपोर्ट एक साल का ही माइलस्टोन है, 12 महीने का। प्ले पीक ए बू 6 महीने पे ही हो जाता है, 6 महीने के बाद में। पापा एंड मामा 9 महीने पे, है ना। तो सभी एक साल के अंदर अंदर का मामला है। सर्किल 3 साल की उम्र पे बच्चा सर्किल ड्रॉ करेगा, 3 साल पे, तो ये एक साल पे होने की संभावना ही नहीं है। हम कहते हैं 3 पे सर्किल, 4 साल पे रेक्टेंगल और 5 साल पे ट्रायंगल, ये कहानी रहती है। 3 साल पे सर्किल, 3 साल पे सर्किल, 3 साल, 4 साल पे रेक्टेंगल, 5 साल पे ट्रायंगल, ये तरीका रहता है, सर्किल, रेक्टेंगल और ट्रायंगल। तो यहाँ पे ये जो है ड्रॉ ए सर्किल, ये 3 साल पे होगा, इससे पहले ये नहीं हो पाएगा, बाकी सभी चीजें हो सकती है। तो सर्किल का मामला यहाँ पे गंभीर है, बाकी तो कोई मामला गंभीर नहीं है। How much time later should retinopathy of prematurity screening be done for a 2 week old baby being treated in NICU for sepsis who was born at 28 week of gestation? 2 week, 4 week, 6 week और 8 week। बड़ा कंसेप्चुअल क्वेश्चन है। इस सवाल में हमने आपको क्या बोला कि कितने टाइम बाद में आरओपी होता है retinopathy of prematurity, retinopathy of prematurity, pathy of prematurity, कितने समय बाद में रेटिनोपैथी ऑफ प्रीमैच्योरिटी जो होती है उसको हम ट्रीट करेंगे एनआईसीयू के अंदर सेप्सिस के लिए। जो बच्चा बॉर्न हुआ है 28 वीक ऑफ गेस्टेशन में, जो 28 वीक पे बच्चा बॉर्न हुआ है उसके अंदर रेटिनोपैथी ऑफ प्रीमैच्योरिटी की स्क्रीनिंग करने के लिए 2 वीक ओल्ड बच्चे को ट्रीट करेंगे एनआईसीयू में सेप्सिस के लिए। तो ये 28 वीक के बच्चे को जो 28 वीक पे बॉर्न हुआ है कितने टाइम बाद में ऐसा करेंगे? 2 सप्ताह, 4 सप्ताह, 6 सप्ताह या 8 सप्ताह?
ऐसा ऑप्शन में यहाँ पे दिया है और इसका जवाब क्या होना चाहिए ये आप लोगों को लिखना है, और कहाँ लिखना है, वीडियो के अंत में कमेंट बॉक्स में, क्योंकि जवाब इतना आसान नहीं है, थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा कि कितने सप्ताह बाद में इसका हम टेस्ट करेंगे, क्योंकि हमने यहाँ पे रेटिनोपैथी और प्रीमैच्योरिटी का जिक्र किया है, तो इसका कितने सप्ताह बाद में टेस्ट करेंगे। तो पर्टिकुलर जो टाइम पीरियड है वो आपको यहाँ पे ज्ञात करना है और बताना है कि हम कितना वक्त लेंगे और कितने वक्त बाद में हम आरओपी को टेस्ट करेंगे। वहाँ पे जो बच्चा 2 वीक बच्चा है और 28 वीक पे बॉर्न हुआ था बच्चा, है ना, और ये 2 वीक ओल्ड बेबी है और इसको हम ट्रीट करते हैं एनआईसीयू में, तो उसको कब टेस्ट करेंगे, ऐसा सवाल ने यहाँ पे पूछा है। तो आपको अपना जवाब जो है वो इस सवाल का जवाब जो है वीडियो के अंत में कमेंट बॉक्स में देना है। जितने भी आसनों की तैयारी कर रहे हैं रसगुल्ले, उनके लिए एक इंपॉर्टेंट बात है कि 5 मॉडल पेपर जो है उसकी टेस्ट सीरीज आज स्टार्ट हो चुकी है, है ना। वो जो टेस्ट सीरीज है वो स्टार्ट हो चुकी है उत्कर्ष ऐप के ऊपर। उत्कर्ष ऐप डाउनलोड करें और 5 मॉडल पेपर की टेस्ट सीरीज आप आज ही परचेज करें। वहाँ पे डिफरेंट टाइप के मॉडल पेपर अवेलेबल है टेस्ट मॉड्यूल के अंदर, और एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू में ये इंपॉर्टेंट पेपर आप लोगों के लिए वहाँ पे अवेलेबल है। टोटल 5 मॉडल पेपर आएंगे, रोज के एक आएंगे और ये अवेलेबल हो चुका है, तो इसको जरूर मेंशन करें और एग्जाम से पहले एक अपनी बेहतरीन तैयारी जो है मॉडल पेपर के थ्रू करने का कोशिश करें, ताकि आप इस आने वाले एग्जाम में खुद को सफल बना पाए और एक बेहतरीन तैयारी, जीत वाली तैयारी कर पाए। आज के इस सेशन को मैं यहीं पे विराम दूंगा और next session UP UMS special session हम पढ़ने वाले हैं ठीक 5 मिनट बाद में, एक बेहतरीन सेशन, उसमें भी हम बात करेंगे कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न की, कुछ और खास चीज़ों की जो यूपी यूएमएस एग्जाम स्पेसिफिक रहेगा। किसी ने बड़ा खूब कहा है कि ईश्वर का दिया कभी अल्प नहीं होता, जो टूट जाए वो संकल्प नहीं होता। हार को लक्ष्य से दूरी रखना मेरे दोस्त, क्योंकि जीत का कोई विकल्प नहीं होता। और सौगंध महादेव की, हम पैदा हुए हैं जीतने के लिए। संकल्प सिर्फ एक है, जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। तो मिलता है दोबारा एक नए सेशन में कुछ और महत्वपूर्ण प्रश्न लेके, कुछ और खास बातें हम यहाँ पे पढ़ेंगे, समझेंगे, सीखेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय महाकाल।